हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं measurment. ओके, measurment मतलब क्या? हम किसी भी चीज को मेजर कर सकते हैं, मतलब उसका माप ले सकते हैं। ओके, जैसे कि आपको यहाँ पे हैंड्स दिखाए होंगे कि हमारे हाथ का माप कितना होता है, पैर का माप कितना होता है, हमारे फिंगर्स का माप कितना होता है। तो जब हम छोटे होते हैं तो हमारा माप कम आता है, लेकिन हम जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे हमारे हाइट भी बढ़ती है और हमारा जो हाथ का माप होता है वो भी बढ़ते जाता है। Measurement is done in various ways. Okay, हम measurment बहुत सारी अलग अलग तरीकों से ले सकते हैं, मतलब माप हम अलग अलग तरीके से ले सकते हैं। Okay, we can measure with our finger, hand span, foot place and cubit. Okay, we can measure the length of the match box with the help of a fingers. जैसे कि मैच बॉक्स आपने आ, सब लोगों ने देखा होगा कि मैच बॉक्स कैसे होता है। तो आ, वो जो है वो तो हम अपने फिंगर से ही ऐसे माप सकते हैं। Okay, try measuring it with your fingers. हमारे फिंगर से ही हम क्या कर सकते हैं, मैच बॉक्स माप सकते हैं। Try to come up with different ways measuring and recording. चलो तो हम अलग अलग तरीके से क्या करते हैं, मेजरिंग करना सीखते हैं। The classroom can be measured using your foot. आपकी जो क्लासरूम होती है तो वो बहुत बड़ी होती है, इसलिए आप उसको उसको आप फिंगर से तो नहीं गिन सकते, लेकिन आप फुट से गिन सकते हो। Okay, one foot, two foot, three foot, इस तरह से जो मेजरिंग हमारी आ, ये होता है मेजर करने के लिए जो keep one foot immediately after the other, okay, without leaving space in between and count how many feet long or wide is your classroom. Okay, uh, हम हमें कोई भी स्पेस uh, मतलब जगह नहीं छोड़नी है, हमें कंटिन्यू क्या करना है, मेजरिंग टेप से uh, कितना फुट का हमारा जो क्लासरूम है वो हमें गिन के देखना है। Okay, each one of you might have different numbers, can you tell the reason why? तो सबका जो मेजरिंग जो है वो अलग अलग आएगा। इसका रीजन ये है क्योंकि अलग अलग तरीके से सबने क्या किया होगा, क्लासरूम को मेजर किया होगा। Okay, the flower vendor measures a garland of flowers with the cubit, that is using her hand from the tip of her middle finger to the elbow. Okay, तो ये जो फूलों का आपको गजरा दिख रहा है तो ये गजरा हम मिडल फिंगर से एल्बो तक ऐसे हम गिन सकते हैं। ओके, तो यही इसमें बताया है। Quickly measure the string given to you using the cubit measure and say the answer. या फिर किसी डोरी के मदद से भी आप, रस्सी की मदद से भी आप मेजर कर सकते हैं। ओके, measurment ऑफ लेंथ। अभी हमें लेंथ, ये जो दिख रहा है आपको, ये मेजरिंग टेप है, इसी की मैं बात कर रही थी आपको। तो और ये जो है हमारी छोटी स्केल है और ये बड़ी वाली है। ओके, तो लेंथ मेजर करने के लिए इन सारी चीजों का इस्तेमाल हम करते हैं। We measure the length with the help of a measuring tape, ruler and metre rod. Okay, ये जो है ये है मीटर रॉड और टेप है, मेजरिंग टेप भी इसको बोलते हैं हम। रूलर है, जैसे कि हमें हम रोज यूज करते हैं हमारे स्कूल के इसमें हमेशा रहती है बैग में रूलर, तो इससे भी हम मेजर करते हैं, ये हमें पता है। Okay, the length of a pencil is measured in centimetres. Okay, pencil की जो भी लेंथ होती है वो हम सेंटीमीटर में मेजर करते हैं। Small length is measured in centimetre. छोटी अगर चीज हो तो उसको हम सेंटीमीटर में मेजर करते हैं। Is written as C M. Okay, इस तरह से सी एम करके हम सेंटीमीटर को लिखते हैं। Big length is measured in metre. जो बड़ी वाली लेंथ होती है उसको हम मीटर में मेजर करते हैं and is written as metre M. तो उसको हम एम लिख के, जो बड़ी, सपोज ये बड़ी बहुत बड़ी वाली चीज है तो इसको हम मीटर में मेजर करेंगे तो हम इसको लिखेंगे एम। ओके, और ये जो छोटी वाली पेंसिल है तो ये छोटी है इसलिए इसको सेंटीमीटर में मेजर करेंगे और इसको लिखेंगे सी एम। ओके, तो इस तरह से आपको समझ में आ गया। The length of a bench is measured in metres. Okay, metre में बेंच का जो measurment है वो हम निकालेंगे। Can you measure your bench and write down the length on the board? क्या आप इस जो बेंच है आपका, आपके यहाँ पे अगर कोई बेंच है तो उसका आ, माप आप ले सकते हो। Now check if all the benches measure the same. और आपको स्कूल में, मतलब आपके क्लास में जितने भी बेंचेस हो गए उनके सारे जो माप है, measurment है, वो सही है क्या, वो आपको देखना है। Okay, write C M for smaller object. अगर छोटा ऑब्जेक्ट है तो उसके लिए हमें सेंटीमीटर मतलब सी एम लिखना है और बिगर ऑब्जेक्ट होगा तो उसके लिए हमें मीटर मतलब एम लिखना है। Okay, using the ruler find out the length of the following object. अभी आपको आपकी जो रूलर होती है, स्केल हम उसको बोलते हैं, तो वो लेनी है और इन सारी चीजों का क्या करना है, आपको measurment लेना है।
अभी मैं इससे इस तरह से गिन के देख रही हूँ तो ये कितने सेंटीमीटर का आ रहा है वो हम अब हमें लिख रही हूँ। तो देखा आप लोगों ने, इस तरह से मैंने रूलर से मेरी जो स्केल थी उससे मैंने सारे ये जो है उसको मेजर कर लिए चीजें और यहाँ पे सेंटीमीटर में लिख दिए। ओके, अभी हम सीखेंगे measurment ऑफ मास। ओके, वजन कैसे करना है हमें। जैसे वजन के लिए हमें पता है कि इस तरह से टू पैन्स होते हैं वजन कर, करने के लिए, और ये सारी जो चीजें हैं आपने देखी होंगी कि इससे हम वजन हमेशा हमारा करते हैं। This is a balance which has two pans. यहाँ पे अगर दो एक पैन में हम अगर चीज कोई रख दें मेजर करने के लिए तो दूसरे पैन में हमें आ, कोई और चीज रखनी पड़ती है ताकि हमें पता चले कि जिस चीज का हमें measurment लेना है वो कितनी है। ओके, तो ये सारे उनके उसके मेजर्स होते हैं। आपने बाजार में अगर आप कभी गए होंगे आपके मम्मी पापा के साथ तो आपने ये measurment सारे उस वहां पे देखे होंगे। Okay, the standard unit of weight is kilogram. Okay, तो इसको हम क्या बोलते हैं, किलोग्राम, और इसको हम लिखते हैं केजी में, केजी की तरह। Okay, solid object are measured using a weighing machine और बैलेंस। जो सॉलिड ऑब्जेक्ट होता है मतलब बहुत ही हार्ड, तो वो हम वेइंग मशीन पे ही ये करते हैं। जैसे हमारा वजन करना है तो हम जो वेइंग मशीन होती है उस पे भी हम हमारा वजन करते हैं। ये देखो इस तरह से हमारा वजन आता है। ओके, वेइंग मशीन पे। तो ये तो बड़ा यूनिट था, छोटे यूनिट पे भी आते हैं जैसे कि जीरो, दस, बीस, तीस, चालीस, पन्नास, साठ, सत्तर, अस्सी, नौ, नब्बे और हंड्रेड। ओके, तो स्मॉल यूनिट जो होता है तो उसको हम ग्राम बोलते हैं, मतलब छोटी चीज हो तो उसको हम ग्राम में मेजर करते हैं और उसको लिखते हैं जीएम। और अगर बड़ी चीज हो तो उसको हम लिखते हैं, बोलते हैं किलोग्राम में मेजर करते हैं और उसको लिखते हैं केजी। ओके, तो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। और, और एक चीज आपको याद रखनी है हमेशा, thousand grams, thousand grams is equal to one kilogram. Okay, ये जो छोटे वाला है मतलब ग्राम है, तो अगर थाउजेंड जब ये ग्राम बन जाता है तब ये बन जाता है वन किलो। ओके, तो ये आपको बात हमेशा याद रखनी है, आपको हमेशा आगे काम आएगी। अगला टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं measurment ऑफ कैपेसिटी। ये वाली जो सारी चीजें हैं ये भी आपने देखी होंगी।
measurment ऑफ कैपेसिटी के। The quantity of a liquid that a container can hold is called capacity. ये एक कंटेनर है, इस पे क्या दिया है आपको, एमएल और लीटर में क्या दिया है, माप दिया है। अगर आपने कभी दूध लिया है दूध वाले से, तो वो ऐसे ही किसी मेजरिंग कप से हमें मेजर करके देता है। जैसे हमने उसको बोला कि भाई वन लीटर दूध दे दो या फिर टू लीटर दूध दे दो, तो वो ऐसे ही मेजरिंग कप से हमें मेजर करके दिखाता है। Okay, the standard unit of a capacity is a litre. Okay, तो वो दूध मतलब लिक्विड जो होता है वो हमें लीटर में वो देता है। We also use the words half, quarter and three fourth. Okay, तो उसके लिए हम कैसे वर्ड्स यूज करते हैं भाई, हाफ लीटर दूध देना है मतलब आधा लीटर हमें चाहिए चाहिए है। उसके बाद है quarter, okay, and three fourth. Okay, तो ऐसे हमें वो आ, हमें उसको बताते हैं तो और वो उस हिसाब से हमें दूध मेजर करके दे, दे देता है। तो इसमें भी जैसे हमने सेंटीमीटर मीटर पढ़ा, ग्राम किलोग्राम पढ़ा, उसी तरह से इसमें भी छोटा बड़ा होता है। अगर हमें छोटी क्वांटिटी में चाहिए है तो हम एमएल में मिलीलीटर मतलब शॉर्टकट में उसको एम एल लिखते हैं। एम एल में छोटे क्वांटिटी में हमें मिलता है। अगर हमें कम चाहिए है तो हम हमें एम एल में लेना होता है, और अगर बहुत बड़े क्वांटिटी में चाहिए है तो उसे हम बोलते हैं लीटर में। ओके, और लीटर का एल लिखा जाता है। ओके, इसमें भी सेम वैसे ही है। अगर हम थाउजेंड सॉरी हाँ थाउजेंड एम एल अगर मिला ले, थाउजेंड एम एल अगर हमारा कुछ हो जाए तो वो क्या हो जाता है, one litre. Okay, thousand M L is equal to one litre. तो इस तरह से हमने measurment के जो सारे इक्विपमेंट हैं वो पढ़ लिए, मेजर कैसे करते हैं वो भी अच्छे तरीके से पढ़ लिए। तो अगर बच्चे आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ऐसे ही मैं अगले आपको सारे वीडियोस लाती रहूंगी। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye.